हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो गाइज आईपीएल 2022 में आज हमें मुकाबला देखने को मिला था लखनऊ सुपर जायंट्स और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीमों के बीच में, और ये मुकाबला काफ़ी इंपॉर्टेंट था क्योंकि केकेआर की टीम अगर इस मुकाबले को हार जाती तो उनका प्लेऑफ से बाहर होना कंफर्म था। इसके साथ ही लखनऊ सुपर जायंट्स इस मुकाबले को जीतकर प्लेऑफ की तरफ एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कदम बढ़ा सकते थे और इस मुकाबले में एग्जैक्टली हुआ भी यही, जहां पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने हरा दिया केकेआर की टीम को और इसके साथ ही कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम का सफर खत्म हो चुका है। इसके साथ ही कल होने वाले डबल हेडर मुकाबलों के बाद Points Table किस तरीके से बदलेगी, क्योंकि इक्वेशन सब काफी इंटरेस्टिंग होने वाली हैं। यही सब बातें आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी डिटेल में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाइए, जिससे हमारी वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो गाइस बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स की कोलकाता नाइट राइडर्स के ऊपर जीत। और इससे पहले एक और मुकाबला हमें देखने को मिला था जहां पर राजस्थान रॉयल्स की टीम ने हरा दिया पंजाब किंग्स की टीम को। तो उस मुकाबले के बाद अगर Points Table की बात की जाए तो Points Table में सबसे नीचे यानी कि बॉटम मोस्ट पोजीशन पर नंबर 10 पर मुंबई इंडियंस की टीम हमें देखने को मिलती है। 10 मुकाबले एमआई की टीम ने खेले हैं, दो मुकाबलों में जीत और आठ मुकाबलों में हार के साथ चार पॉइंट्स है, माइनस zero point seven two five का नेट रन रेट है। ज्यादा यहां पर बात करने की गुंजाइश बची नहीं है क्योंकि मुंबई की टीम ऑलरेडी प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है। इनसे ऊपर Points Table में नंबर नौ की पोजीशन पर आती है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम। सीएसके की टीम ने दस मुकाबले खेले हैं जिसमें से तीन मुकाबलों में जीत और सात मुकाबलों में हार के बाद इस टीम के छह पॉइंट्स हैं। नेट रन रेट है minus zero point four three one का, जिसका मतलब है अब अगर इनको प्लेऑफ में जाना है तो सारे मैच तो बिल्कुल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मार्जिन से जीतने पड़ेंगे, लेकिन बाकी टीमों पर भी डिपेंडेंट रहना पड़ेगा, जो कि नेक्स्ट टू फिलहाल इंपॉसिबल नजर आ रहा है। इनसे ऊपर Points Table में नंबर आठ पर कोलकाता नाइट राइडर्स बनी हुई है, लेकिन ये जो बने हुए हैं इनसे इनकी हालत तो खराब हुई है क्योंकि ग्यारह मुकाबले खेले हैं, सिर्फ चार मैच जीते हैं, छह मैच हारे हैं, आठ पॉइंट्स हैं। ऐसे में इनकी सिचुएशन भी चेन्नई जैसी है क्योंकि अपने सारे मैच भी जीतेंगे तो भी चौदह पॉइंट्स तक ही पहुंच पाएंगे और चौदह पॉइंट्स में इस बार तो क्वालिफिकेशन होने नहीं वाला। तो ऐसे में केकेआर भी अब ऑलमोस्ट बाहर ही है। अब हम Points Table में मिड की पोजीशंस की तरफ चलते हैं और Points Table में नंबर सात पर आ चुकी है पंजाब किंग्स की टीम। ग्यारह मुकाबले खेले हैं, पांच मुकाबलों में जीत और छह मुकाबलों में हार के साथ दस पॉइंट्स हैं। नेट रन रेट है minus zero point two three one का। पंजाब की टीम को भी अब बचे हुए सारे मैचेस जीतने पड़ेंगे क्योंकि आरआर से हार चुके हैं अपना आखिरी मुकाबला, लेकिन उसके बाद भी सिर्फ सोलह ही पॉइंट्स तक पहुंचेंगे। उस केस में भी इनका नेट रन रेट इतना अच्छा नहीं चल रहा है, तो इनको एक दो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी विंस की जरूरत पड़ेगी। तो ऐसे में जो नीचे की चार टीमें हैं एक तरीके से आप लोग बोल सकते हो कि 90 परसेंट ये सारे के सारे बाहर हो चुके हैं। इनसे ऊपर नंबर छह पर आती है सनराइजर्स हैदराबाद। दस मुकाबलों में पांच जीत और पांच हार के साथ दस पॉइंट्स हैं। नेट रन रेट है plus zero point three two five का, अभी काफी हद तक ये प्लेऑफ की रेस में बने हुए हैं। इनसे ऊपर Points Table में नंबर पांच पर आती है दिल्ली कैपिटल्स की टीम, जिन्होंने दस मुकाबले खेले हैं, पांच मुकाबलों में जीत और पांच मुकाबलों में हार के साथ दिल्ली के भी दस पॉइंट्स हैं। लेकिन इनको एक चीज फेवर करती है, वो है net run rate plus zero point six four one का है, जो कि पूरी Points Table में और किसी भी टीम का नहीं है। जिसका मतलब है गाइस अगर हम थोड़ा सा और ऊपर चले Points Table में और टॉप फोर की पोजीशंस की बात करें तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम नंबर चार पर आती है ग्यारह मुकाबलों में छह जीत और पांच हार के साथ बारह पॉइंट्स हैं, लेकिन नेट रन रेट इनको काफ़ी ज़्यादा परेशान करेगा, minus zero point four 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 का है, तो इसको अगर ठीक करते हैं तो दो मैच जीतकर भी प्लेऑफ में जा सकते हैं। इनसे ऊपर नंबर थ्री पर आज का मुकाबला जीतकर आरआर की टीम आ चुकी है, ग्यारह मुकाबलों में सात जीत और चार हार के साथ। आरआर की टीम के चौदह पॉइंट्स हो चुके हैं और इनका नेट रन रेट है plus zero point three two six. जिस तरीके से नेट रन रेट चल रहा है, अगर तीन में से एक मैच भी जीतेंगे तो प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएंगे, लेकिन इनकी नजरें होंगी टॉप टू पर, क्योंकि अब नंबर दो की पोजीशन पर आज का मैच जीतने के बाद हमें देखने को मिल रही है गुजरात टाइटंस, जो कि इतने हफ्तों के बाद हटाए जा चुके हैं इस पोजीशन से। नंबर वन पर ये थे, ग्यारह मुकाबलों में आठ जीत और तीन हार के साथ इनके सोलह पॉइंट्स हैं, लेकिन नेट रन रेट है plus zero point one two zero का। और गाइस इनको हटाकर अगर टेबल टॉपर्स की बात की जाए तो आज केकेआर को हराने के बाद ग्यारह मुकाबलों में आठ मुकाबलों में जीत और तीन मुकाबले में हार के साथ सोलह पॉइंट्स, लेकिन प्लस जीरो पॉइंट फोर के नेट रन रेट के साथ लखनऊ सुपर जायंट्स नई टेबल टॉपर बन चुकी है। आज भी हमें डबल हेडर मुकाबले देखने को मिलने वाले हैं आईपीएल में, और इन डबल हेडर मुकाबलों की खास बात यह है कि ये भी एक तरीके के एलिमिनेटर ही हैं। आरसीबी एसआरएच का मुकाबला तो हंड्रेड परसेंट एक तरीके से एलिमिनेटर होगा, क्योंकि जो भी इस मुकाबले में हारेगा उसका प्लेऑफ में जाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। दूसरा मुकाबला है चेन्नई दिल्ली के बीच में, दिल्ली वाला मैच भी काफी कुछ डिपेंडेंट रहेगा कि वहां से इक्वेशन क्या आती है, और कल के जो मैच है उसके बाद काफी हद तक करीब दो टीमें और एलिमिनेट हो जाएंगी, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है। कमेंट करके आप लोग बताइए आपके हिसाब से कौन सी चार टीमें जाएंगी प्लेऑफ में। इसके साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर कीजिए सब्सक्राइब। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।